आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question है a radio station is transmitting waves of wavelength 300 meter. Radiation capacity of transmitter is 10 kilowatt. The number of photons emitted per unit time is. यहाँ पर हमें ऐसा क्वेश्चन में कहा है कि कोई radio station है और वो की वेव्स इमिट, इमिट कर रहा है जिसकी वेवलेंथ है lambda is equals to 300 meter. Radiation capacity of transmitter is 10 kilowatt. इसकी जो रेडिएशन कैपेसिटी है वो भी हमें गिवन है कि वो 10 किलोवाट है। The number of photons emitted per unit time, तो number of photons emitted per unit time क्या होंगे? तो जो ये यहाँ पर ट्रांसमिशन कैपेसिटी दे, दे रखी है, रेडिएशन कैपेसिटी मतलब क्या होगा, ये पावर दे रखी है। तो ये गिवन है हमारे पास में 10 किलोवाट और पावर क्या होता है, energy per unit time. Energy per unit time को क्या है, हम बोलते हैं पावर। तो ये हमारे को गिवन है 10 किलोवाट। अब हमें इससे ये बताना है कि number of photons emitted per unit time कितने होंगे। तो जैसा कि हमें प्लांक्स का जो रिलेशन था E equals to H nu, मतलब एनर्जी किसी फोटोन की जो एनर्जी है, मतलब किसी अगर सिंगल फोटोन की अगर अपन एनर्जी को बोलें तो वो होती है E equals to H nu. यहाँ पर क्या है, न्यू क्या होती है, फ्रीक्वेंसी ऑफ फोटोन, और एच जो है वो होता है प्लांक कांस्टेंट। तो ये तो हो गया एक सिंगल फोटोन की एनर्जी। और अगर हमारे पास में फोटोन्स है बहुत सारे, हमारे को इस क्वेश्चन में कैलकुलेट यही करना है कि नंबर ऑफ फोटोन्स कितने हैं। तो अगर यहाँ पर फोटोन्स बहुत सारे हैं तो एनर्जी उनकी कितनी हो जाएगी, एनर्जी ऑफ एन फोटोन, इसको एन से मल्टीप्लाई कर लेंगे, एनर्जी ऑफ एन फोटोन। तो ये क्या हो जाएगा, E equals to N H nu, क्योंकि यहाँ पर एन फोटोन्स है तो एन एच न्यू, क्योंकि एक की थी एच न्यू तो एन की हो गई एन एच न्यू। अब न्यू क्या है, फ्रीक्वेंसी, और फ्रीक्वेंसी क्या होती है, nu equals to C upon lambda. यहाँ पर सी क्या है, वेलोसिटी ऑफ लाइट है, और लैम्डा क्या है, वेवलेंथ। मतलब जिस भी जो भी वेव है ये उसकी वेवलेंथ ये लैम्डा है, और इसके अंदर हमें लैम्डा की तो वैल्यू गिवन है ही सही, और न्यू है जो फ्रीक्वेंसी है। तो अब इससे हम आगे कैलकुलेट कर सकते हैं। हमें क्या है, number of photons per unit time चाहिए, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं E इक्वल्स टू सबसे पहले तो N H C upon lambda, और हमें इसके अंदर क्या कैलकुलेट करना है एन की वैल्यू को। तो एन क्या हो गया, यहाँ से एन हो जाएगा यानी कि एन क्या है? नंबर ऑफ़ फोटोन्स ये हो जाएँगे E lambda upon H C और यहाँ पर क्या है? हमें number of photons per unit time चाहिए। तो या, यानी कि हम यहाँ से टाइम से डिवाइड कर लेते हैं इसको। Number of photons per unit time तो ये क्या हो जाएगा? Lambda upon H C into energy per unit time और एनर्जी पर यूनिट टाइम क्या है? ये तो अभी हमने ऊपर लिखा है, पावर को बोलते हैं एनर्जी पर यूनिट टाइम जिसकी वैल्यू है टेन किलो वोट और लेमडा की वैल्यू हमें पता है थ्री हंड्रेड मीटर। तो बस यहाँ पर वैल्यूज़ को रखेंगे अब। और एच क्या है? एच तो क्या है? बिल्कुल वो प्लांक कांस्टेंट है। एच की एच प्लांक कांस्टेंट और उसकी वैल्यू होती है six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर। तो अब ये वाली सारी वैल्यूज़ इसके अंदर रख लेते हैं। तो क्या आ जाएगा? लेमडा तो है three hundred metre divided by H इसकी value six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर और सी क्या है? इंटू थ्री इंटू टेन की पावर एट और एनर्जी पर यूनिट टाइम मतलब टेन किलो वोट गिवन है हमारे को यहाँ पर, यानी कि टेन इंटू टेन की पावर थ्री वोट अब हमें बस इस वाली इक्वेशन को सॉल्व करना है और जब हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो आएगा हमारे पास में 1.5 point फाइव इंटू टेन की पावर थर्टी वन। तो number of photons per unit time कितने हो जाएँगे? यानी कि पर यूनिट टाइम यानी कि हर एक सेकंड में कितने फोटोन्स इमिट हो रहे हैं? 1.5 point फाइव इंटू टेन की power thirty one photons per unit time यानी कि एक सेकंड में इतने फोटोन्स इमिट हो रहे हैं। तो 1.1 point into one point five into ten की पावर थर्टी वन, ये किस, कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर फोर। तो आंसर हो गया option number four. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।